हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करने वाले हैं one card के बारे में। यहाँ पर कंपनी सार काफ़ी सारा चीज़ क्लेम कर रही है भाई कि यहाँ पर ये कार्ड हमारा बेस्ट है, मेटल का कार्ड है, ये कार्ड है, इसमें आपको कोई फीचर वो कोई भी मतलब hidden charges वगैरह नहीं लगेंगे। और ये सारी चीज़ें काफ़ी सारी मार्केटिंग कंपनी कर रही है। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके मन में एक क्वेश्चन चल रहा होगा कि यार भाई इस कार्ड को मैं ख़रीदूँ ना ख़रीदूँ। और चलो तो पूरा कंक्लूजन आपको बताऊंगा, बेनिफिट्स बताऊंगा और इसके जो बैड है मतलब कि जो, जो भी इसके hidden charges हैं और क्या आपको इससे नुकसान हो सकता है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलो without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप इस कार्ड के लिए अप्लाई करने का सोच रहे थे तो सच में मैं ये वीडियो जो है आपका डिसीजन बदल देगी। अब वो हाँ या ना में बदलेगी वो आपको आगे पता चल जाएगा। बाकी सारा कुछ मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि भाई क्या क्या इसके चार्जेस है, कैसी क्या अप्लाई की प्रोसेस है, वो तो आप सभी को पता ही होगा। जस्ट मैं रिव्यू आपको इस कार्ड का देने वाला हूँ। और काफ़ी सारी चीज़ें ये कंपनी वाले हमसे छुपाते हैं, क्यों छुपाते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। नया आए तो यार चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपको पता है मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए हमेशा बनाते रहता हूँ। यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर अबाउट this app में ये सारी चीज़ें मेंशन है, लेकिन वो आपके साथ नहीं करते हैं। यहाँ पर हम मैं थोड़ा सा आपको इसके बेनिफिट बता देता हूँ, फिर इसके थोड़े से नुकसान हम लोग यहाँ पर जानेंगे। यहाँ पर अगर मैं इसकी जो गुड साइड है, फिर इसके बाद वर्स्ट साइड जो रहेगी इसकी वो भी डिस्कस करेंगे अपन। फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये one card है क्या, तो देखो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जब लॉकडाउन चल रहा था ना तो कई बार क्या है ना ये बाई now पे लेटर वाला ये सिस्टम काफ़ी ट्रेंड में चल रहा था। तो इसी के देखते हुए कई सारे जो बैंक है जैसे एस बी एम बैंक हो गया और south Indian bank, federal bank हो गया, बी ओ बी, इन्होंने एक सिस्टम निकाला बाई now पे लेटर का। देन ऐसी सिस्टम है ये one card का, इतना सा आप समझो, सिंपल सा सिस्टम है, बाकी इसमें ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक credit card टाइप इसको आप समझो, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि सबसे पहले हम इसके फीचर्स के बारे में समझते हैं। तो पहला जो फीचर इसका है वो instant virtual credit card activation, जो कि कई सारे credit card में आपको मिल जाते हैं, कोई भी ऐसा अलग से नहीं है। Swipe to pay, no more O T Ps. हाँ, होता है कि कई credit card में आपको ओ टी पी ज़रूरत पड़ती है, बाकी देखो पेमेंट सिस्टम तो सबका सिमिलर ही रहता है। E M I, manage and convert purchases to E M I rewards, five X reward, आपको इसमें पाँच गुना तक के रिवार्ड्स मिल जाते हैं जो भी आप करते हैं। और मैं आप लोगों को बता दूं ये बहुत कम है, मैं आप लोगों को आगे समझाऊंगा। आपको लग रहा है कि भाई पाँच गुना रिवार्ड तो बहुत ज़्यादा है, अभी मैं आपको समझाऊंगा कि भाई कितने पॉइंट का कितना पैसा रहता है। स्पेंडिंग ट्रैकर एंड एनालिसिस, ये तो सब में आपको मिल ही जाता है। Bill management and payments, pay and manage your one card credit card bill in apps apps हाँ ठीक है, ऐसे ही एक और कौन सा तो कार्ड था मैं आपको बताऊंगा, उसमें भी यही सिस्टम था। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं। माई रेंट पे एंड ये तो कर सकते हैं भाई, credit card की मदद से रेंट पेमेंट कर सकते हैं। Advance cards control, pin change locks, unlocking cards, Tap and pay transaction E T C, ये सारे नॉर्मल से फीचर है जो ट्रांजेक्शन करने के दौरान कहीं ना कहीं हमको इन फीचर्स की नीड रहती है। अब यहाँ पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात चार्जेस। चार्जेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखो यहाँ पर क्या मेंशन कर रहे हैं ये लोग। We love zero zero joining fees, zero annual fees and absolutely no hidden charges, it's a life time credit card. अब यहाँ से सारी चीज़ें स्टार्ट होती है, it's a trap. अब ये जाल कैसे इन्होंने बुने हैं मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो, फॉर सपोज अगर भाई यहाँ पर अगर हम बात करें instant paying attract E M I on, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपसे तो यहाँ पर आप नीचे आओगे ना, hidden charges के बारे में कह रहे हैं। और यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इंटरेस्ट एंड अदर चार्जेस, भाई ये कहाँ है, ये भी तो बताना था ना पहले। Interest free period up to 48 days, चलो 48 दिन में हमको कोई इंटरेस्ट नहीं लग रहा। अब यहाँ पर आपको देखो, यहाँ पर थ्री पॉइंट तीन परसेंट पर मंथ के हिसाब से अगर आपको यहाँ पर देख सकते हैं, अगर ड्यू वगैरह रहता है तो भाई इतना परसेंट तक चार्जेस लग सकता है। और यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, ये चार्जेस जो रहेंगे यहाँ पर इन्होंने लिखे नहीं हैं, 40 से 45% तक जा सकते हैं। अगर आप कुछ भी करते हैं, जैसे कि कैश विड्रॉल करते हैं तो भाई यहाँ पर आप लिख देख सकते हैं 2.5 परसेंट का पर ट्रांजेक्शन चार्जेस लगते हैं। ओवरऑल लिमिट के बाद चार्जेस, अगर आपकी लिमिट ओवर हो जाती है इसके बाद आप खर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 2.5 का इंटरेस्ट, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको लग जाती है। अब यहाँ पर देखो भाई प्रोसेसिंग फ़ी हो गया, फोर क्लोजर फ़ी, ये पहले क्यों इन लोगों ने नहीं बताया, यहाँ पर मेंशन करना था ना भाई, बट नहीं, तो ये सारा सिस्टम है। अगर मैं आप लोगों को बताऊँ, जैसा कि आप लोगों ने प्रूफ दे, सॉरी बेनिफिट्स देख लिए होंगे, और अगर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें आपको बताऊँ तो इस कार्ड में क्या होता है ना कि सबसे पहले देखो ये मेटल का कार्ड है, और अगर आप इस कार्ड को गुमा देते हो या फिर कहीं भी खो जाता है या फिर आपको दूसरा कार्ड चाहिए, फिर अभी भी आपको कार्ड लेना है, तब आपको समथिंग तीन हज़ार रुपये यहाँ पर देने पड़ेंगे, और आपका कार्ड गुम जाता है तब भी आपको तीन हज़ार या चार हज़ार का चार्जेज लगाएंगे, तब आपको नया कार्ड मिलेगा। वैसे कार्ड की ज़रूरत तो नहीं रहती, हालांकि सारा कुछ ऑनलाइन हो जाता है। तो ये एक बात हो गई। और दूसरी बात अगर मैं आपको बताऊँ तो इसमें आपको यार hidden charges के बारे में बात करूँ तो 2.5% से लेके 45% तक hidden charges लग सकते हैं, जो कि अगर आप किसी ओवर लिमिट ओवर हो जाती है, आपकी लिमिट ओवर हो जाती है, इसके अलावा आप किसी भी पर्सन को कैश ट्रांजैक्शन करते हैं, रेंट पेमेंट करते हैं, या फिर इजीली आपका पेमेंट नहीं हो पाया, सॉरी एक्चुअली में अगर आप कैश ट्रांजैक्शन करते हैं तब उसमें आपको ये चार्जेस देखने को मिल जाते हैं। और भी काफ़ी सारी इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। और ये क्या करता है ना, ये कार्ड आपको तभी मिलता है जब इसमें एफडी आप करा रखी होती हैं। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखना कि अगर आपकी एफडी है तभी ये कार्ड यहाँ पर मिल आ, मिलेगा।
और भी जैसे कि मैं अगर आपको बताऊँ तो इसका एक और सिस्टम जो कि मुझे सबसे रोस्ट लगा भाई कि इससे आपका जो क्रेडिट स्कोर है ना वो बिल्ड नहीं होता है। मतलब कि कई सारे जो कार्ड रहते हैं, credit card रहते हैं, उसमें आपको जो सिबिल स्कोर है वो आपका बिल्ड होता है, बट इस कार्ड में ऐसा कुछ भी फीचर्स नहीं है कि आपका कोई सिबिल स्कोर बिल्ड हो। और बाकी मैं डिसीजन आप पे छोड़ता हूँ, और मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा यार ये उस हिसाब से नहीं है जो कि और भी credit card आपको फैसिलिटीज़ देते हैं। मैंने काफ़ी सारे क्रेडिट बना रखा हूँ, तो उस पर आप देख सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो उनकी वीडियोस आप देख लेना, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतनी था। Thank you.